इस वीडियो में हम चिलर प्लांट के जो पेरामेटर होते हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं जैसे कि जो हमारा चिलर होता है उसका टेंप्रेचर जो है इन और आउट का कितना होता है जो हमारी कंडेंसर लाइन होती है उसका टेंप्रेचर कितना होता है जो हमारा oil होता है उसका pressure और उसका temperature कितना होता है साथ ही H2 का जो airflow होता है उसका जो temperature होता है वो कितना होना चाहिए इस वीडियो में जो हम gas का reference लेकर आपको parameter बताएंगे वो हमारी gas जो है वो R134A होगी यानि R134 gas का reference लेकर हम इस वीडियो में आपको जो parameter है वो बताने जा रहे हैं सबसे पहले देखते हैं जो हमारा चिलर प्रांट होता है उसका जो temperature in और out का होता है वो कितना होना चाहिए जो हमारा चिलर होता है उसका जो आउट वेपरेटर के बीच में जो ट्रैवल करता है वो जो चिलर से निकलता है तो उसका temperature छे डिगरी celsius होता है और जब वो एच्चु में से घोम के वापिस चिलर में आता है तो उसका जो temperature है वो बारा डिगरी celsius होना चाहिए यह कोई fix नहीं है जो हम यहाँ पे temperature बताने जा रहे हैं just reference या फिर आप average parameter कह सकते हैं कि हाँ इनके आसपास ही या फिर हलका फुलका इनसे उपर या फिर नीचे जो हमारे parameter हैं वो होते हैं इसके बाद हम अपनी जो condenser line होती है जो कि हमारे चिलर का जो condenser होता है उसके और हमारे cooling tower के बीच में जो पानी travel करता है जो हमारा chiller होता है उसका जो condenser out होता है वो 34 degree celsius या फिर 93 degree Fahrenheit होना चाहिए और जो वापिस cooling tower से घोम के फिर से हमारे condenser में आता है उसका जो temperature होता है वो 28 degree celsius या फिर 82 degree Fahrenheit होना चाहिए इसके बाद जो हमारा compressor होता है उसमें जो oil होता है उस oil का जो temperature वो अगर 40 degree celsius या फिर 104 degree Fahrenheit से कम है तो हमारा जो chiller plant है वो चालू हो ही नहीं पाएगा अगर इस oil का जो temperature है वो 40 degree से ऊपर है तो ही हमारा chiller plant start हो पाएगा इसके बाद pressure की बात की जाए तो जो हमारा यह pressure होता है वो 35 psi का होना चाहिए एक बार फिर से हम आपको बताना चाहिए जो हम यह pressure और temperature बता रहे है वो आप 134 को reference मान के बता रहे है इसके बाद जो हमारा होता है उसमें जो पानी इन करता है उसका जो temperature वो आठ डिगरी सेलिसियस या फिर 46 डिगरी Fahrenheit होना चाहिए अब जैसे आप देखेंगे यहां पर चिलर से जो आउट हो रहा था उसका temperature ठेड़ी सेलिसिस था और एचू में जो एंटर हो रहा है उसका जो temperature हो आठ डिगरी तक है तो यानिके हमारा बीच रास्ते में एक से लेके दो डिगरी तक का जो temperature है वो इनकरीज हो जाता है इसी परकार एचू से जो पानी आउट करेगा उसका जो temperature होता है वो 10 दिगरी चीख पिर 10 दिगरी फारनहाइच होना चाहिए अब बात करते है जो हमारा laughing होता है वाला यहनिके यह हर से बाहर निकलती है यह उसका जो टेंपरेचर होता है 18 डिगरी सेलिस यह फिर 64 air जो होती है उसमें हमेशा fresh air यानि जो हमारे बाहर वाता हुर्ण की हवा है उसको mix किया जाता है और उसका temperature हाई होने के कारणी written air का temperature थोड़ा ज्यादा होता है अब हम जो हमारी gas होती है R134 इसके pressure की बा करते हैं जो section pressure होता है R134 का वो 35 से लेके 45 PSI तक होता है section यानि के जो हमरा compressor होता है वो जो suck करता है gas को उसका pressure. separation pressure कहलाता है अब जो discharge pressure होता है यानि कि compressor जब gas को compress करके release करता है उसको discharge pressure कहते हैं वो discharge pressure 100 से लेके 140 PSI तक होता है अब इसके माल ली जी हमारी मेंसीन जो है यानि हमारा चिलर प्लांट जो है वो चालू हो स्कोरण से में घ्रकर हम देखते हैं। उसको स्टेंडिंग पॉइसर बोला जाता है और यह और यह टेंदिंग प्रेसर जो होता है जिस point के उपर यानि जिस temperature के उपर जो gas होती है वो अपनी form को change करती है यानि कि liquid से gas में बदलती है उसको boiling point बोला जाता है जो कि minus 26 degree Celsius होता है तो उमीद है चिलर से जुड़े ये parameter आपको समझ में आ गए होगे इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप में वीडियो देख सकते हैं